Namskar dosto, मैं समीर आप सभी के अपने ही YouTube channel digital power में हार्दिक स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो भी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या पिछड़ा वर्ग के लिए या युवा udyami yojana के लिए अप्लाई करने वाले व्यक्ति हैं वो यहाँ पे ध्यान दें, उनको डॉक्यूमेंट्स जो है वो जो 2020 और 21 में अप्लाई किया गया था उसके बाद इसको चेंज कर दिया गया है। डॉक्यूमेंट में आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको देने होंगे, इसमें आपको करंट अकाउंट लगेगा या नहीं लगेगा, सभी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन और लॉगिन करके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जब आप अप्लाई करेंगे उस समय आपको आना होगा पंजीकरण वाला सेक्शन में और यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, इसको आप डेस्कटॉप साइड कर लीजिएगा। कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको मिलेगा यहाँ रजिस्टर करें, तो यहाँ पे आपको अपने सभी डिटेल्स फिल करके रजिस्टर कर लेंगे। अगर आपने पहले अप्लाई किया है, रिजेक्ट हुआ है, तो उस कंडीशन में आप पहले से खाता है यहाँ पे क्लिक करके और लॉगिन करेंगे। लॉगिन के लिए यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है, जो पासवर्ड क्रिएट की है या पासवर्ड आपको डालना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। अगर आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो यहाँ पे एक पेज मिलेगा, एक लिंक मिलेगा, यहाँ पासवर्ड बदले का, वहाँ से अपना पासवर्ड बदल सकेंगे। तो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ आपको डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से लगाना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स इस बार आपको मांगा गया है। तो सबसे पहले हम लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन होने के बाद इस तरह से पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगा डॉक्यूमेंट्स वाला सेक्शन। तो मैं यहाँ आपको डॉक्यूमेंट्स दिखाने वाला हूँ ताकि आप पहले डॉक्यूमेंट्स अपना जो है वो तैयार कर ले, उसके बाद आप अप्लाई का प्रोसेस स्टार्ट करें। तो मैं यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट वाला सेक्शन पे क्लिक करेंगे डायरेक्ट, और आपके सामने जो भी डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता है, अनिवार्य डॉक्यूमेंट्स है, वो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। डॉक्यूमेंट अपलोड करते वक्त आपको JPG, JPEG, PNG या PDF का उपयोग करना है। जो भी यहाँ पर स्टार मार्किंग है वो आपको मैंडेटरी है। डॉक्यूमेंट्स लिस्ट में आपको मिलेगा सबसे पहले जाति प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। अगर आप महिला कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे महिला कैंडिडेट का जाति प्रमाण पत्र नहीं है, वो वैकल्पिक है, ऑप्शनल है, उनको अपलोड नहीं करना होगा। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो आप अप्लाई करेंगे, उस समय आपको जाति अनिवार्य है। दूसरा जो डॉक्यूमेंट्स है वो आपको मैट्रिक का मार्कशीट है, मार्कशीट आपको लगाना होगा या मैट्रिक का सर्टिफिकेट आपको जन्म से संबंधित प्रमाण पत्र के रूप में।
आगे बढ़ते हैं, ये हो गया, आप डॉक्यूमेंट्स आप देख लीजिएगा। दूसरा और नेक्स्ट तीसरा डॉक्यूमेंट्स है वो आपको इंटर का या इंटर से संबंधित, यानी अगर आप ITI किए हैं तो ITI, या इंटर किए हैं इंटर, या उसके समकक्ष उर्दू से किए हैं या आप संस्कृत बोर्ड से किए हैं तो यहाँ पे उससे संबंधित यानी इंटर के समकक्ष डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। उसके बाद आपको कोई हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो डॉक्यूमेंट्स यहाँ अपलोड कर देंगे, नहीं है तो इस पर देख सकते हैं स्टार मार्किंग नहीं लगा है, जैसा यहाँ पे लगा है ऐसा स्टार मार्किंग यहाँ नहीं लगा है तो इसको आप छोड़ सकते हैं। आगे आइएगा तो अब आपको मिलेगा आवासीय प्रमाण पत्र का, तो आपको आवासीय प्रमाण पत्र भी अपलोड करने होंगे। आवासीय प्रमाण पत्र आप 2022 का जो बना है वो अपलोड करेंगे। उसके बाद अब यहाँ पे आपको एक फ़ोटो लगाना है और सिग्नेचर लगा देना है, ये आपके पास मिल जाएगा आसानी से। लेकिन यहाँ पे जो जाहिर सी बात है डॉक्यूमेंट्स है वो आपके पास जाति, निवास, मैट्रिक इंटर की मार्कशीट, इतना ही आपके पास डॉक्यूमेंट है, यानी आपके पास 4 डॉक्यूमेंट है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। पहले जो था अप्लाई करते वक्त आपको कैंसल चेक मांगा जाता था, उसके बाद आपको करंट अकाउंट मांगा जाता था, लेकिन इस बार ऐसी कोई बात नहीं है। यहाँ पे आप बैंकिंग वाला विवरण में जब आप आइएगा तो यहाँ पे आपको मिलेगा देखने के लिए कि यहाँ पे वो स्टूडेंट या वो जो व्यक्ति अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ पे खाता का प्रकार पे क्लिक करेंगे तो इसमें उनको दिखाई देगा सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट। आपके पास करंट अकाउंट है तो भी दे सकते हैं, अगर आपके पास सेविंग अकाउंट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, आपको करंट अकाउंट की आवश्यकता नहीं है। लेकिन आप जब इस पेज से बाहर आएंगे, जब आप होम पेज पे आएंगे तो यहाँ पे क्लियर मेंशन किया गया है कि आपको जो प्रोप्राइटरशिप के मामले में आवेदक के नाम से व्यक्तिगत बचत खाता यानी सेविंग अकाउंट या फर्म के नाम से सेविंग अकाउंट मान्य होगा, परंतु आवेदक के ऋण एवं अनुदान के स्वीकृति के बाद आवेदक द्वारा जो भी उनका व्यक्तिगत चालू खाता है उस फॉर्म के नाम से परिवर्तित कर देना होगा और उसके उपरांत ही जो आपके राशि है बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा या RTGS के माध्यम से आपको दिया जाएगा। तो यहाँ पे यह मेंशन किया गया है, आप अप्लाई करें, बिल्कुल इसमें आपको कोई कहीं प्रकार किसी भी प्रकार का दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपको दिक्कत आएगी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो मैं आपको अप्लाई करने का जो A to Z यानी लाइव प्रोसेस में आपको बता दूंगा कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हैं, आप अपने घर बैठे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सभी यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट भी यहाँ पे दिया गया है, इसमें आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाना होगा। अगर आप महिला हैं तो कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, अगर आप युवा udyami yojana के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे यहाँ पे दिया गया है। अगर आप जो योग्यता निम्नवत क्या होगी वो भी जानकारी दिया गया है। महिला है उस कंडीशन में आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ये सभी जानकारी यहाँ पे आपको दिया गया है कि आवेदन करते वक्त कौन सी जानकारी आपको लेनी चाहिए, कौन सी जानकारी आपके पास होनी चाहिए। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इसी तरह का लेटेस्ट और सबसे जो अच्छा वीडियो है आपका जेन्युइन पॉइंट पे मैं आपको देता रहूँ। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।